हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल HansRaj स्टडी मटेरियल में। फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है उत्तर प्रदेश के प्रमुख उत्सव। जो वार्षिक उत्सव मनाए जाते हैं उत्तर प्रदेश में, वो कौन-कौन से हैं उन सब के बारे में ही आज हम यहाँ देखने वाले हैं। तो देखिए, उत्तर प्रदेश में उत्तर प्रदेश सरकार के जो सांस्कृतिक विभाग है उसके द्वारा अनेकों उत्सवों का आयोजन किया जाता है, जिनमें से कुछ प्रमुख उत्सव हैं। सबसे पहला है लखनऊ उत्सव। ये लखनऊ उत्सव कहाँ मनाया जाता है? अब इसके नाम में ही है लखनऊ, तो ये लखनऊ के में ही मनाया जाता है। और इस उत्सव में अवध के परंपरागत गीत, नृत्य, वैभव, नजाकत और नफासत का दिग्दर्शन कराया जाता है। नेक्स्ट है वाराणसी उत्सव। वाराणसी उत्सव वाराणसी में आयोजित किया जाता है और ये एक पर्यटन उत्सव है। ये एक पर्यटन उत्सव है। इसमें धर्म, जो भारतीय धर्म और संस्कृति है तथा ज्ञान और विज्ञान का प्रस्तुतिकरण किया जाता है। तो इस उत्सव में भारतीय धर्म, संस्कृति और ज्ञान विज्ञान का प्रस्तुतिकरण करवाया किया जाता है। नेक्स्ट है सुलहकुल उत्सव। ये आगरा में मनाया जाता है और इसे हिंदू मुस्लिम एकता के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट है कन्नौज उत्सव। कन्नौज उत्सव ये कन्नौज में आयोजित किया जाता है और पर्यटन विभाग द्वारा ये प्रतिवर्ष यहाँ पर आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है ताज महोत्सव। ताज महोत्सव, ताज अर्थात इसी से समझ गए होंगे आप, आगरा में है। तो ताज महोत्सव आगरा में आयोजित किया जाता है। कब आयोजित किया जाता है? इसे फरवरी माह में आयोजित किया जाता है और इस उत्सव पर मुगलकालीन संस्कृति तथा भारतीय ललित कलाओं का प्रदर्शन किया जाता है। नेक्स्ट है राम बारात उत्सव। इस उत्सव को प्रत्येक वर्ष आगरा में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है प्रयाग महोत्सव। प्रयाग महोत्सव ये प्रयागराज में आयोजित किया जाता है और प्रदेश सरकार के पर्यटन विभाग द्वारा इस पर्यटन उत्सव का आयोजन प्रतिवर्ष यहाँ किया जाता है। नेक्स्ट है त्रिवेणी महोत्सव। अब त्रिवेणी से त्रिवेणी संगम जो प्रयागराज में स्थित है, तो त्रिवेणी महोत्सव कहाँ होता है? ये प्रयागराज में आयोजित किया जाता है और प्रत्येक वर्ष इसे फरवरी माह में ही आयोजित किया जाता है। इस उत्सव में मिश्रित संस्कृति का अवलोकन कराया जाता है। नेक्स्ट है कंपिल उत्सव। ये फर्रुखाबाद में आयोजित किया जाता है और फर्रुखाबाद के रामेश्वर नाथ, कामेश्वर नाथ तथा जैन मंदिरों में इसे आयोजित किया जाता है। इसमें विभिन्न धार्मिक सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन होता है।
नेक्स्ट है सरधना महोत्सव। सरधना जो मेरठ में एक जगह है सरधना, वहाँ पर इसे आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है लठमार होली महोत्सव। लठमार होली महोत्सव कहाँ पर आयोजित होता है? ये बरसाना और नंदगांव में आयोजित होता है। कब होता है? इसे फाल्गुन महीने में मथुरा ज़िले के बरसाना में आयोजित किया जाता है और उसके एक दिन बाद नंदगांव में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है बिठूर गंगा महोत्सव। बिठूर गंगा महोत्सव ये कानपुर के बिठूर नामक स्थान पर किया जाता है और कब इसे आयोजित किया जाता है? इसे किया जाता है कार्तिक माह में गंगा के तट पर इस महोत्सव का आयोजन होता है। नेक्स्ट है गंगा महोत्सव। गंगा महोत्सव ये वाराणसी में आयोजित किया जाता है। देखिए अभी हमने बिठूर गंगा महोत्सव देखा, उसके नाम के साथ ही आया है बिठूर, तो कानपुर के बिठूर में होता है, लेकिन ये केवल गंगा महोत्सव है जो वाराणसी में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है यमुना महोत्सव। ये मथुरा के, इसे कहाँ पर आयोजित किया जाता है? तो मथुरा के विश्राम घाट पर इस उत्सव का आयोजन किया जाता है। प्रत्येक वर्ष चैत्र महीने की जो चैत्र माह है उसकी छठ को इसे आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है कबीर उत्सव। तो जो कबीर उत्सव है इसे कहाँ आयोजित किया जाता है? इसे आयोजित किया जाता है प्रत्येक वर्ष संत कबीर नगर में, संत कबीर नगर के मगहर में इसे, मगहर ज़िले में इसे आयोजित किया जाता है। और इस उत्सव पर जो संत कबीर थे उनके जीवन के आधार को यहाँ पर दर्शाया जाता है। नेक्स्ट है झांसी उत्सव। ये कहाँ पर आयोजित होता है? इसे झांसी में मनाया जाता है और प्रत्येक वर्ष इसे भी फरवरी माह में आयोजित किया जाता है। ये एक पाँच दिवसीय पाँच दिन तक मनाया जाने वाला आयुर्वेद महोत्सव है। नेक्स्ट है सैफई महोत्सव। सैफई महोत्सव जो इटावा के सैफई में आयोजित किया जाता है और इसे प्रत्येक वर्ष जनवरी माह में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है कजरी महोत्सव। कजरी महोत्सव ये मिर्जापुर में आयोजित किया जाता है प्रत्येक वर्ष। नेक्स्ट है सोन महोत्सव। सोन अर्थात सोनभद्र में इसे आयोजित किया जाता है प्रत्येक वर्ष। और नेक्स्ट महोत्सव है water sports festival. Water sports festival इसे प्रयागराज में पर... तो चलिए अब कुछ प्रमुख मेले देख लेते हैं जो यूपी से संबंधित हैं। यूपी में कौन कौन से मेले आयोजित किए जाते हैं और कहाँ पर आयोजित किए जाते हैं।
तो सबसे पहले देखते हैं कि यूपी में कुल कितने मेले लगते हैं। देखिए, यूपी में लगभग प्रतिवर्ष लगभग 2250 मेलों का आयोजन किया जाता है। इनमें से सबसे ज़्यादा मेले कहाँ आयोजित किए जाते हैं? सबसे ज़्यादा मेले आयोजित किए जाते हैं मथुरा में, और मथुरा में छियासी मेलों का आयोजन किया जाता है। कानपुर, हमीरपुर में उनासी मेलों का आयोजन किया जाता है, झांसी में अठहत्तर, आगरा में बहत्तर और फतेहपुर में सत्तर मेले लगते हैं। तो सबसे ज़्यादा कहाँ लगते हैं? मथुरा में लगते हैं। चलिए अब देखते हैं कुछ प्रमुख मेले। इनमें परिक्रमा मेला है। तो परिक्रमा मेला का आयोजन कहाँ किया जाता है? इसका आयोजन किया जाता है अयोध्या में। तो परिक्रमा मेला अयोध्या में आयोजित होता है। नेक्स्ट है रामायण मेला। रामायण मेला कहाँ लगता है? ये चित्रकूट में लगता है। नेक्स्ट है महाकुंभ मेला। तो महाकुंभ मेला जो प्रत्येक बारह वर्ष में लगता है, ये प्रयागराज में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है बटेश्वर मेला। बटेश्वर मेला बटेश्वर में आयोजित किया जाता है। आगरा के बटेश्वर में इस मेले का आयोजन किया जाता है। नेक्स्ट है गढ़ मुक्तेश्वर गंगा मेला। गढ़ मुक्तेश्वर गंगा मेला ये हापुड़ में आयोजित होता है। नेक्स्ट है नौचंदी मेला। नौचंदी मेला ये मेरठ में लगता है। नेक्स्ट है देवा मेला। देवा मेला बाराबंकी में आयोजित किया जाता है। मकनपुर मेला ये कानपुर के बिल्हौर में आयोजित किया जाता है। ढाई घाट मेला इस मेले को शाहजहांपुर में आयोजित किया जाता है। गोला गोकर्णनाथ मेला ये मेला लखीमपुर खीरी में आयोजित होता है। नेक्स्ट है कालिंजर मेला। कालिंजर मेला बांदा में आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट है देवी पाटन मेला। देवी पाटन मेला ये बलरामपुर में आयोजित होता है। नेक्स्ट है कैलाश मेला। कैलाश मेला कहाँ आयोजित होता है? ये होता है आगरा में। और आगरा में कहाँ पर? कैलाश और सिकंदरा, इन दोनों जगहों पर ही इस मेले का आयोजन किया जाता है। सोरो मेला। सोरो मेला ये कासगंज में आयोजित होता है। नेक्स्ट है रामनगरिया मेला। रामनगरिया मेला ये फर्रुखाबाद में आयोजित किया जाता है। फर्रुखाबाद में कई मेले आयोजित होते हैं। नेक्स्ट है सरंगी मेला। सरंगी रामपुर मेला ये भी फर्रुखाबाद में आयोजित होता है। श्रावणी मेला ये भी फर्रुखाबाद में ही आयोजित होता है। तो देखिए अभी हमने फर्रुखाबाद से संबंधित तीन मेले देखे, श्रावणी मेला, सरंगी रामपुर मेला और रामनगरिया मेला। नेक्स्ट है खिचड़ी मेला। खिचड़ी मेला ये मकर संक्रांति के समय आयोजित होता है, कहाँ पर? गोरखपुर में। नेक्स्ट है गोविंद सागर मेला, ये अंबेडकर नगर में आयोजित किया जाता है।
और नेक्स्ट है रामनवमी मेला। रामनवमी मेला ये अयोध्या में आयोजित किया जाता है। तो ये थे जो आज हमने पढ़े यूपी से संबंधित कुछ प्रमुख उत्सव और कुछ प्रमुख मेले, जो कहाँ पर आयोजित किए जाते हैं और क्यों आयोजित किए जाते हैं, इन सब के बारे में आज हमने यहाँ पर देखा। तो फ्रेंड्स, आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी? अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं हम एक और नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट पार्ट में।